बनेंगे जिसके थ्रू हम चेक करेंगे कि हमारी कौन सी अल्कोहल है। अब एथेनॉल जो हमारे पास होती है, ठीक है, ये क्या देती है, इट गिव्स आयोडोफॉर्म, ठीक है। जब ये रिएक्ट करेगी किसके साथ, आयोडीन के साथ, in the presence of sodium hydroxide, तो हमारे पास क्या बनते हैं, येलो कलर के क्रिस्टल्स बनते हैं, ठीक है। येलो कलर के पीपीटी जो हमारे पास वो इंडिकेट करते हैं कि अल्कोहल एथेनॉल है। यानी कि अगर हमारी जो अल्कोहल है हमने चेक करनी है वो कौन सी कौन सी नहीं है। चलो हम एथेनॉल का रिएक्शन देख लेते हैं। Two C H two C H five O H साथ रिएक्शन हो गया आयोडीन का सोडियम हाइड्रोक्साइड की मौजूदगी में, ठीक है। तो क्या होगा, बनेंगे इसके अंदर आयोडोफॉर्म, साथ हमारे पास बनेगा A C double O N A और साथ सोडियम आयोडाइड। तो ये तो जो हमारे हैं ये बनेंगे येलो कलर के पीपीटी, ठीक है। यही हमारे येलो कलर के प्रेसिपिटेट होंगे जो हमें बताएंगे कि ये, जबकि इसकी जगह अगर हमारे पास क्या होगा, मैथनॉल होगा तो ये रिएक्शन नहीं होगा, ठीक है। मैथनॉल ये रिएक्शन नहीं देता, जबकि एथेनॉल हमारा ये रिएक्शन देता है। तो इट मीन्स कि हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। मैं ये मैथनॉल और एथेनॉल दोनों के दरमियान जो हमारे पास डिस्टिंग्विशमेंट है उसके लिए क्या किया जाता है, इसको यूज़ किया जाता है। हमारा टर्शरी अल्कोहल होता है, ठीक है, तो उसके अंदर क्या होता है कि जिस कार्बन के साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच है वो तीन के साथ डायरेक्ट अटैच होगा। और ये हमारे पास क्या होता है, पोटाशियम डाइक्रोमेट जो हमारे पास एसिड डाइक्रोमेट है, ठीक है, ये सल्फ्यूरिक एसिड की मौजूदगी में रिएक्शन होगा, ठीक है। और ये क्या करेगा, रेजिस्टेंट होते हैं ये ऑक्सीडेशन की, ठीक है। ये सिर्फ क्या देते हैं, एलिमिनेशन रिएक्शन देते हैं। उन्होंने ऑक्सीडेशन दी थी, ठीक है, ये एलिमिनेशन देगा और इसके नतीजे में इसके अंदर से वाटर का मालिक्यूल एलिमिनेट होगा और यहाँ हमारा क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड, ठीक है। यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा, यहाँ से हाइड्रोक्सिल निकलेगा और हमारे पास क्या बन जाएगा, वाटर का रिमूवल होगा, ठीक है। और साथ हमारे पास क्या बन जाएगा, टू मिथाइल प्रोपीन। यानी कि हमें क्या चीज़ सीखने को मिली कि जो हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल भी ऑक्सीडेशन रिएक्शन देंगे, सेकेंडरी भी देंगे, जबकि टर्शरी हमारे पास नहीं देंगे। टर्शरी।